नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज सवाल सीधे अरविंद Kejriwal को लेकर कि क्या पंजाब Kejriwal के हाथ की कठपुतली बनकर रह गया है? क्या पंजाब के CM Bhagwant Mann rubber stamp है? क्या वाकई नाम के मुखिया है भगवंत मान? दरअसल ये सवाल इसलिए है क्योंकि बिजली फ्री करने के वादे को लेकर दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal और पंजाब के अधिकारियों के बीच अहम बैठक हुई है और ये मीटिंग पंजाब के सीएम भगवंत मान की गैर मौजूदगी में हुई है। मतलब इतनी इंपॉर्टेंट मीटिंग में पंजाब के सीएम ही मौजूद नहीं थे और Arvind Kejriwal अकेले अधिकारियों से चर्चा कर रहे थे। तो क्या पंजाब में Aam Aadmi Party की सरकार बनी है तो क्या ये सरकार दिल्ली से चलेगी? क्या इसका सीधा मतलब ये मान लिया जाए कि पंजाब में मुख्यमंत्री कोई भी हो लेकिन उसे Aam Aadmi Party के मुखिया और दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal के इशारों पर ही काम करना होगा? तो आज इसी अहम सवाल पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
जिस तरह से Arvind Kejriwal ने पंजाब के अधिकारियों के साथ अकेले अकेले मीटिंग कर ली, तो क्या सिर्फ नाम के मुखिया है भगवंत मान?
देखिए, इसमें दो एलिमेंट हैं। पहला एलिमेंट ये है कि क्या भगवंत मान एक कठपुतली प्रांत मुख्यमंत्री हैं, और दूसरा एलिमेंट है कि भाई ये मीटिंग बुलाई क्यों।
जी।
तो एक एक करके डील करते हैं। पहली बात ये कि भगवंत मान क्या कठपुतली मुख्यमंत्री हैं? इसका सीधा और सिंपल सा आंसर है capital Y capital E capital S, खत्म। जिन किसी को यह लगता है कि Aam Aadmi Party कोई डेमोक्रेटिक ओपन किस्म की पार्टी है, जहां डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर है, जहां डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ अथॉरिटी है, तो वो अपने दिमाग से इस कीड़े को निकाल के बाहर फेंक दे। ये Kejriwal हिंदुस्तान की राजनीति का ऐसा नटवर लाल है जो मेगलोमेनिया का शिकार है, आत्मकामी व्यक्ति है ये। इसके आसपास कोई भी कैलिबर का आदमी टिक ही नहीं सकता। जो कोई भी इसे समझ में आएगा कि इसके पास टैलेंट है, इसके पास हुनर है, इसके पास समर्थन है, Kejriwal उसको तुरंत फौरन किक आउट कर देगा।
अब ये लिस्ट बहुत लंबी है, नाम गिनाने लग जाऊंगा दस मिनट इसी में चला जाएगा, लेकिन लेटेस्ट नाम जरूरी है ये जानना किस तरीके से साजिश रच के कवि कुमार विश्वास को इसने भगाया।
जी। जी।
बाकी सब लोग नतमस्तक हैं। आशुतोष पत्रकार जो जब पत्रकारिता कर रहा था तो लगा पड़ा था दलाली करने Kejriwal के, इस आशा में कि राज्यसभा पहुंच जाएगा। लेकिन Kejriwal को समझ में आ गया कि ये तो पढ़ा लिखा आदमी है, ये तो आगे चल के हमारे लिए थ्रेट बन सकता है। दिमाग है, बोलने में स्मार्ट है, मीडिया में इसकी पैठ है, भगाओ इसको। और दोस्त को कैसे पीठ पे खंजर मारा जाता है उसका वो एक्सपर्ट है। उसने क्या बताया था, कुमार विश्वास की एक एक बात वो हंड्रेड परसेंट सही। और Capital TV पहला ऐसा चैनल था जिसमें हमने कुमार विश्वास के उस बयान को जो उन्होंने एक फिल्म जो अन्ना आंदोलन पे बनी थी उसमें उन्होंने खुलासा किया था। ये फिल्म अमेरिका में बनी थी, मनीष रायजादा उस फिल्म को उन्होंने बनाया था, तो मेरी उनसे दोस्ती थी तो उन्होंने वो क्लिप दिया था, तो हमने उसे चलाया था सबसे पहले कि किस तरीके से वो बनना चाहता था पंजाब का मुख्यमंत्री, किस लिए।
जी।
पावर हंग्री आदमी है ये, इसको पुलिस भी चाहिए, इसको सब कुछ चाहिए, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा ये, सारे डिसीजंस ये खुद लेगा, रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं लेगा। भाई किसी कोई पूछता है, ये तो मीडिया है हिंदुस्तान में, वो जो पिंक कलर का दो हज़ार का नोट है इसने मुंह में ठोक डाला है, कोई मीडिया इस पे सवाल नहीं उठाएगा, कोई नहीं उठाएगा। क्यों नहीं उठाएगा? एडवर्टीजमेंट। अब देखिए मान का चल रहा है एडवर्टीजमेंट, अब वो मान, भाई तुम पंजाब के मुख्यमंत्री हो, पंजाब के पैसे तुम अपने घर से लगा करके एडवर्टीजमेंट दे रहे हो, पार्टी की तरफ से एडवर्टीजमेंट दे रहे हो, कोई कुछ नहीं बोलेगा।
जी।
इनकम टैक्स पेयर्स के पैसे का इस्तेमाल तुम अपने तमाशा में करोगे, ये नाजायज है। लीगली रॉन्ग नहीं हो सकता, लेकिन एथिकली एंड मॉरली ये एक पाप है, जो पाप ये Kejriwal कर रहा है। अब वो तो चाहता था कि भाई हम बन जाए, मैं, मैं इस बात को कि रिस्पॉन्सिबिलिटी इतना इंटरव्यू हुआ प्रायोजित, एंकर को पहले सवाल, सब कुछ अभी हाल में भी हुआ पंजाब जीतने के बाद। कोई ये पूछता है कि भाई कैसे मुख्यमंत्री हो, तुम्हारे पास कौन सा डिपार्टमेंट है, कौन सा डिपार्टमेंट है तुम्हारे पास, कहां दस्तखत करते हो? ये आज से नहीं, मैं तो खुला चैलेंज दे रहा हूं कि Kejriwal ये कहता है कि अगर हमें ना जन सेवा करना था, मुझे तो क्या, मैं तो इनकम टैक्स में कमिश्नर था, कमिश्नर तो वैसे था नहीं, अभी भी उसके बैच के लोग सब कमिश्नर नहीं बने हैं, लेकिन इसने लोगों को पागल बना दिया कि हम इनकम टैक्स कमिश्नर थे तो हम कुछ कमा लेते, पैसा कमाना होता। मुझे एक बात बताओ, कोई भी शख्स, और ये मैं ताल ठोक के पूछ रहा हूं कि Kejriwal जब वो इनकम टैक्स का अधिकारी था, इसने कितने केसेस सॉल्व किए, कहां इसने छापा मारा, कौन से बड़े अपराधी को इकोनॉमिक अपराध का इसने खुलासा किया, किस बड़े व्यापारी को या टैक्स चोर के खिलाफ इसने कार्रवाई की। एक नाम। तमाशा हो रहा है, महान बनाया जा रहा है पैसे के बल पे, पैसे के बल पे। इसके लोग ऑक्सीजन ब्लैक मार्केटिंग कर रहे थे, कोरोना का सबसे बड़ा योद्धा। तो ये पावर हंग्री व्यक्ति है, but he he doesn't want to take any responsibility.
जी।
अब कुमार विश्वास ने बताया कि ये तो पूरा उसका प्लान था कि वहां मान गुट को तो ये गुट को, चार गुट को अलग-अलग लड़वा दो मुख्यमंत्री के लिए, और तुम और संजय सिंह चले जाना और वहां पे तुम पर्यवेक्षक बन के जाना और वहां पे कहना कि फिर Kejriwal को ही बनाते हैं, और वहां पे Kejriwal का नाम आ जाएगा, कोई अपोज नहीं करेगा, मैं यहां से चला जाऊंगा।
हम्म।
और मैं आपको बता दूं, सिसोदिया को यहां पे प्रधान मुख्यमंत्री नहीं बनाता, वो अपनी पत्नी को बनाता, इसलिए जो है वीआरएस दिलवा करके उसको बकायदा रिटायर करवाया। अब इसकी बेटी भी आएगी राजनीति में, कई सारी अफवाहें भी उड़ रही है, मैं उसमें नहीं जाता, वो पर्सनल मैटर है।
जी।
लेकिन जो शख्स डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर के बारे में लंबी लंबी डींगे हाँकता था, ये आदमी पार्टी को पूरी तरीके से सेंट्रलाइज्ड बना दिया। मैं Kejriwal और मेरे अलावा कोई नहीं, और जो है वो सब हमारे गुलाम, मेरे सामने नतमस्तक होने वाले, और वही आगे बढ़ता है जो कहता है Kejriwal तो महात्मा गांधी का अवतार है, जवाहरलाल नेहरू है, ये, ये सरदार पटेल है, ये शौक है इसको कहलवाने का।
और ये तमाम दलालों का जो जत्था है, पैसे खा खा करके इसकी महानता के गुणगान करते रहता है। तो एक कि ये Kejriwal की नियति है, उसके चरित्र में है कि वो अपने पैरेलल किसी को खड़ा नहीं होने देना चाहता, और इसलिए इसने एक नगीना कोयले के खदान से एक हीरा ढूंढा, एक कॉमेडियन को, जिसकी इमेज ढुलमुल होने वाली है।
जी।
इसके ही पार्टी के लोग अपनी सीटें बदलवाना चाहते थे जब ये लोकसभा में था, इसके ही Aam Aadmi Party के क्यों ये रिटर्न कंप्लेंट है कि ये दारू पी करके संसद में बैठ जाता है। कोई झुटला दे इस बात को? तो इसने ढूंढ लिया और इसने इसे मुख्यमंत्री तो बना दिया, लेकिन सारे डिसीजंस जो है ये खुद लेता है। किस लिए? पंजाब उसके नेशनल एम्बिशंस की सीढ़ी है, वो एक राष्ट्रीय नेता है, उसके लिए पंजाब की सरकार का इस्तेमाल होगा। अभी देखिए कितना बड़ा फ्रॉड आदमी है ये, कितना इसको, मैं ऐसे नहीं कहता कि ये नटवर लाल है, चुनाव उधर जीतता है, हिमाचल में जाता है कि देखिए दस दिन में पंजाब में भ्रष्टाचार खत्म। मान एक ऐड लेकर के आता है कि भाई अगर कोई रिश्वत मांगे तो मना मत करना, पॉकेट से निकालना, फोन ऑडियो या वीडियो उसका रिकॉर्ड कर लेना और हमें भेज देना, हम कार्रवाई करेंगे। दिल्ली में तो पहली बात कि भ्रष्टाचार खत्म हुआ नहीं, इसका खुद एक एमएलए जो है उसके ऊपर नोटिस, छापेमारी, सब कुछ। ये चोर चोर मौसेरे भाई का जो धंधा इसने शुरू किया है, भ्रष्टाचार दिल्ली में बढ़ गई है। दूसरा भाई Kejriwal, तुम कह रहे हो कि दस दिन में बीस दिन में तुमने पंजाब में भ्रष्टाचार खत्म कर दिया, तो ऐड बंद करा दो। जब भ्रष्टाचार खत्म ही हो गया तो ये भगवंत मान का ऐड क्यों चल रहा है? इसका मतलब दोनों ही चीजें, चित्त भी मेरी पट भी मेरी। तो एक इसने नगीना ढूंढा, एक गुलाम को ढूंढा जो उसकी बात पे उठे, उसकी बात पे बैठे, तो ये एक फोरगॉन कंक्लूजन है।
लेकिन अब तो भगवंत मान को लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या वो रबर स्टैंप है। कई लोगों के ट्वीट भी सामने आए हैं।
रबर स्टैंप तो है ही, रबर स्टैंप तो वो चाहता ही था। Aam Aadmi Party में वही सरवाइव करेगा जो रबर स्टैंप होगा। मनीष सिसोदिया रबर स्टैंप है, सत्येंद्र जैन रबर स्टैंप है, संजय सिंह रबर स्टैंप है। थोड़ा सा दाएँ बाएँ ये लोग किए नहीं कि बाहर।
कोई भी शख्स जो इसके फैसले के ऊपर सवाल भी खड़े कर दे, नाक भी सिकोड़ ले, उसको ये उठा के बाहर फेंक देता है। लंबी लिस्ट है। जब ये अन्ना का आंदोलन हुआ था, कितने बड़े बड़े कैलिबर के लोग इस आंदोलन में शामिल हुए। आज इसके आसपास कोई उस तरह के लोग हैं नहीं। ये सब के सब वही लोग हैं जो उसके सामने नतमस्तक हैं।
लेकिन Kejriwal ने दिल्ली में ये मीटिंग क्यों बुलाई, क्या मकसद था?
हाँ, ये अच्छा सवाल आपने पूछा। पहली बात कि ये इलीगल है। दूसरी बात, ये पंजाब के लोगों के चेहरे पे तमाचा है। इसका मतलब यही है कि पंजाब के लोग अपने से सरकार नहीं चला सकते, वहां अपने गधों को बिठा रखा है। They can't take decisions. ये पॉलिटिसाइजेशन ऑफ ब्यूरोक्रेसी है। आप होम सेक्रेटरी को बुला लेंगे, आप आईएएस अधिकारियों को तलब कर देंगे, मुख्यमंत्री उस मीटिंग में नहीं रहेगा। और ये किस तरह के अधिकारी हैं जो उनके बुलावे पे चले आए, किस अथॉरिटी से वो आए? इस देश में केरला का फैसला नीतीश कुमार करेंगे कि वहां चीफ मिनिस्टर करेगा? नीतीश कुमार के बिहार के अफेयर्स के बारे में वो क्या उद्धव ठाकरे फैसला करेंगे? असम का फैसला क्या गुजरात में होगा? राजस्थान का फैसला छत्तीसगढ़ में होगा? ये क्या बेहूदगी है? लेकिन ये सिर्फ पावर हंग्री नहीं है, ये कुटिल और शातिर भी है। ये क्यों किया इसने? देखिए, पूरा माहौल इसने बनाया।
जी।
ये कठपुतली प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री वो पहुंच गया प्रधानमंत्री से मिलने,
जी।
बोला भैया मैं भिखारी हूं, मेरे पास पैसे नहीं है, पचास हजार करोड़, पचास हजार करोड़ हमें दीजिए, दो साल ये इंस्टॉलमेंट दीजिए। क्यों भाई? तो हमने जो वादे किए उसको पूरा करना। अरे वादा तुमने किया, पैसा मोदी देंगे? फिर वही झगड़ा, centre versus state. Punjab sensitive state है, खालिस्तानियों की नजर बनी हुई है, खालिस्तानियों के खिलाफ एक शब्द नहीं बोलता ये। ये Kejriwal इतना बड़ा शातिर है, he is a threat to this country. कभी भी टेररिस्ट, नक्सलियों, पाकिस्तान, इसके खिलाफ कभी नहीं बोलता ये, चाइना कभी नहीं बोलता। अब मैं ये बात इसलिए कह रहा हूं कि असेंबली के अंदर इस भगवंत मान ने जो पाप किया, झूठ बोला, कि जब हमला हुआ था पठानकोट का,
हम्म।
तो उसमें जो लोग आए थे, आर्मी को डिप्लॉय किया गया था, तो छह करोड़ रुपए मांगे गए थे। तो हमने राजनाथ सिंह से मिलकर के ये कह दिया था कि आप लिख करके दे दें कि हिंदू पंजाब हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है, पंजाब ऑलरेडी कर्ज में, भाई तुम्हारे से क्या लेना देना। आप इतनी बड़ी बात असेंबली के अंदर कह दोगे, वो भी मुख्यमंत्री होते हुए? क्या आपने गृह मंत्री से जाकर के यह कह दिया कि आप लिख करके दे दें कि भाई पंजाब जो है हिंदुस्तान का हिस्सा नहीं है? आपको नियम मालूम नहीं, तरीका मालूम नहीं। ऑलरेडी वहां पे अकाली दल की सरकार थी, तुम बीच में क्यों आए? और इस तरह का जघन्य, इस तरह की बात आपके मुंह से निकलने से पहले आपकी जुबान जल क्यों नहीं गई? तो अब ये बताए, तो ये जो सेंटर और स्टेट के बीच में लड़ाई लड़ाने का ये काम, अब इसने क्या किया? इसलिए कह दिया कि देखिए मोदी जी तो पैसा देने से मना कर दिया,
जी।
मोदी मदद नहीं कर रहे, पंजाब के लोगों की चिंता नहीं है मोदी को।
हम्म।
आप क्या कर रहे हो? डिसकंटेंट पैदा कर रहे हो सेंट्रल गवर्नमेंट का। भाई तुम्हारी सरकार है, तुम चलाओ, तुमको जो करना करो। फिर इसने, और ये, ये जो Kejriwal करता है, जो सोचता है, ये मीडिया के दोस्तों के साथ बैठ करके इस तरह की स्टोरी प्लांट करवाता है।
हम्म।
ये इतना शातिर है। और मीडिया वाले सब पैसा, टेलीविजन वाले पैसा खा करके उसका इंटरव्यू करवा रहे हैं, ये करवा रहे हैं। पब्लिक मेमोरी में रहना है हमेशा।
जी।
तो इसने मीटिंग बुलाई, मीटिंग कोई अनौपचारिक हो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अपने एक दलाल मीडिया हाउस को, एनडीटीवी को उसने खबर ये लिख दी कि परसों इन्होंने भगवंत मान के एब्सेंस में वहां के सेक्रेटरी और बिजली विभाग के अधिकारियों, आईएएस वगैरह को सबको तलब दिया और ये लोग आ भी गए।
हम्म। हम्म।
मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल को ये सारे अधिकारी जो उस मीटिंग में थे उनको शो कॉज नोटिस भेजा जाना चाहिए।
जी।
कल तुमको पाकिस्तान से इमरान खान बोल देगा आज आने के लिए, मीटिंग करने के लिए, तुम चले जाओगे? माने ये किस तरह के आप काम करवा रहे हो? मुख्यमंत्री है नहीं भाई। स्टेट स्टेट के बीच में अगर कोई बातचीत भी होनी है तो उसका प्रोटोकॉल है।
हम्म।
सरकार किसी पार्टी की नहीं होती। पंजाब की सरकार Kejriwal के पॉकेट के का उनका कोई अपना मिल्कियत नहीं है।
आपने बुला लिया, आप चीफ मिनिस्टर है नहीं, मीटिंग कर रहे हैं, आप दलाल मीडिया को बताया कि भाई ये खबर फैला दो। क्यों? क्योंकि हम डिस्कस करने जा रहे हैं किस चीज को, कि कैसे 300 यूनिट बिजली फ्री दी जा सकती है।
जी।
और दस, जब से सरकार आई है तब से आप देखिए कि खबर छप गई हर जगह कि ये पूरा नहीं हो पाएगा, पॉसिबल नहीं है, पैसे नहीं है, ये पूरा नहीं कर पाएंगे। ये सब, ये सब ये उसके गेम का हिस्सा है कि ये पॉसिबल नहीं है, तो गेम का हिस्सा है, तो इसको पॉसिबल कौन करेगा? तो हम सुपरमैन। मीटिंग हमने बुलाया, खबर लीक करवा दी, और उसके बाद देखिएगा आजकल में घोषणा हो जाएगी कि भाई 300 यूनिट जो है वो घोषणा क्या हमने दिया, और उसके बाद फिर प्रोपेगेंडा चलेगा।
जी बिल्कुल। हम्म।
क्या चलेगा कि Kejriwal ने वादा किया था, हम जो करते हैं कहते हैं वो पूरा करके देते हैं।
जी।
क्या हमने कहा था कि पंजाब के लोगों को हम बिजली माफ करेंगे 300 यूनिट? हमने हाथ फैलाया मोदी के पास, उन्होंने मना कर दिया। हमने सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसे मांगे, उन्होंने मना कर दिया। हमारे पास पैसे नहीं थे, फिर भी हमने किया। पंजाब के अधिकारियों ने हाथ खड़े कर दिए। सब लोगों ने कहा कि ये पॉसिबल नहीं है। तो फिर Kejriwal द सुपरमैन, ये नटवरलाल ये जो है वो लेकर के कहेगा कि हमने फिर पंजाब के अधिकारियों को दिल्ली बुलाया, मैंने इनकी क्लास लगाई, कैसे ये 300 बिजली, ये 300 यूनिट बिजली जो है हम फ्री दे सकते हैं, उसका फार्मूला हमने दिया।
जी।
इतने अकलमंद हैं हम। और यही दलाल मीडिया इस घोषणा के बाद आप देखेंगे कि कैसे इसकी जय जयकार करता है, और फिर से पढ़े लिखे लोग इसके झांसे में आएंगे और मूर्ख बनेंगे। मैं बार-बार कहता हूं, बाकी लीडर्स भी झूठ बोलते हैं, वो इल इन्फॉर्म लोगों को, जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जिनको उनकी उतनी जानकारी नहीं है, उनको बेवकूफ़ बना के अपनी राजनीति चमकाते हैं।
जी।
Kejriwal हिंदुस्तान का अकेला ऐसा लीडर है, लीडर क्या रहेगा, नटवर लाल है, जो पढ़े लिखे लोगों को बेवकूफ बनाने में मास्टर है, और इसके इस साजिश में मीडिया बराबर के हिस्सेदार है।
बिल्कुल, तो Kejriwal की इस डर्टी पॉलिटिक्स को समझाने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो दिल्ली के सीएम Arvind Kejriwal की ओर से पंजाब के बिजली विभाग के अधिकारियों की बैठक को लेकर बवाल मचा हुआ है। विपक्षी दलों की ओर से भी आरोप लगाए जा रहे हैं कि पंजाब Kejriwal के हाथ की कठपुतली बनकर रह गया।
पंजाब के पूर्व मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह का भी बयान सामने आया है, तो वहीं Congress भी कई सवाल खड़े कर रही है। सवाल ये भी है कि क्या ये राज्य के अधिकारों का हनन नहीं है? पंजाब के लोगों ने क्या दिल्ली से रिमोट कंट्रोल से चलने के लिए Aam Aadmi Party को वोट दिया है? इसको लेकर आपके मन में क्या कुछ सवाल है, कमेंट करके जरूर बताएं। आज के इस खास शो में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।